हेलो एंट वेल्कम टू मैं चानल मैं हूँ लता शर्मा आपके साथ और मेरे इस यूट्यूब चानल में पहला वीडियो आप देख रहे हैं इस वीडियो में मैंने लाया है निलीमा वाजे इन हैं जो एक क्रियेटर है जिनका एक शॉप है लगी क्रियेशन्स इन क्रियेशन् वाज़नर अल्फ हो सकते हैं और कई सारी ऑरतों के लिए एक एक रगजामपल है इस वीडियो मैंने फोकस किया है आत्मनिर्भर भारत बहारत पे इस आत्मनिर्भर भारत में आप देख सकते है कि कैसे हमारे जो लोकल लोग है वो आपने आपको वोकल कर रहे हैं सारी प्रम हाउस बना रहे हैं और यहीं पर ही बेच रहे हैं ताकि उनका जो ग्रोथ है इंडिया में ही और उनका इसी वज़े से मैंने आज यह जो वीडियो बनाया है I hope you guys like it और इसके बाद हम होप करते हैं कि आत्म निर्बर भारत में मैं मैं कई सारे वीडियो बनाओं Till then आप देखे मेरा वीडियो and stay tuned Hello, मैं निलीमा मंदारवजे, सांगली महारश्य से हूँ तक्रीबन 2003 से मैं Lucky Bag और Lucky Creation नाम से मेरा बैग का बिजनेश अला रही हूँ मैं Customize Bag करती हूँ मेरे खुद के कपड़े से या कस्टमर के कपड़े से मेरे बैग सीला के देती हूँ एक सारी में 12 प्रकार हर तरह की बैग बारा सो रुपए पंदा सो रुपए में बन जाते हैं उसमें सारी कीच आता है ब्लाउस कीच आता है ट्रैवल बैग आता है फैंसी बैग वगरा वगरा बहुत है आप दे सकते हैं यहां पर यह ऐसा बैग से यह देखिए यह ब्लाउस का है सारी का है और पूरा क्रॉस बैक, ट्राविंग बैक, ऐसा पूरा बारा का सेट आता है, खाली अच्छा चल रहा था सब 2003 से लेकर मैं तो खुद ऐसा बैक की डेवलप्मेंट, डेवलप्मेंट कर गई थी, रोज नए तरह के बैक डेवलप करना और कारागीर को सिखाना, उनके पास से करके आपको बेचना, ऐसा ही मेरा कारोबार था, बहुत अच्छा चल रहा था कारोबार, लेकिन इस दर मैं मार्च में एक महामारी आ गई, आप तो आपको तो सब को पता है को कोरोना, कोरोना की महामारी के बाद 23 मार्च को लोगडाउन आ गया, और हमारे दिमाग में ऐसा आइडिया या की लोगडाउन का हम पॉजिटिव सोच सके, कि लोगडाउन में क्या करेंगे, क्या कर सकते हैं, क्योंकि देश सेवा तो हमें करनी चाहिए, हम घर बैठके भी देश सेवा कर सकते, घर में सुरक्षित रहे के घर एक देश सेवाई है, कि बाहर जाएंगे तो हमें मास्क की कमतरतर हमें लगी महाराष्टर में, तो हमारा स्वांगली जीला है, उसमें एक 4000 पुलिस है, उसके लिए हमने 10,000 मास्क दोनेट केने का एक आइडिया मेरी फ्रेंड है, शूटी दान देकर उसको आया, और हमने दोनों ने मिला के 10,000 मास्क एक करीबन 25-30 मेलां को में लिया और चारे पिल को वो पूरा कर दिया, खाली लोगडॉन के स्टार्ट होने के 8 दिन के बाद ही हमारे 10,000 मास्क पुलिस तक पोज गए थे, उनको भी बहुत अच्छा हुआ कि वो रियूजेबल और वाशेबल थे, क्योंकि वो रोज जो ड्यूटी पे जाते तो उ हमने डोनेशन तो किया लेकिन फिर दिमाक में गाड़े आया कि हम इसका अभी बिजनेस का स्वरूप दे सकते हैं क्योंकि हमारे यहां पे बहुत लोग है उनको मास्की अवशकता है और वहां पे तो ऐसा चल रहा था कि मेडिकल में यहां पे ब्लैक में चल रहेते हैं मास् सचा सुपए में साथ रुपे में लोग बेच रहते वहां तब हमने सोचा कि हम हमारा एक मास्पंधर रुपए से लेकर असी रुपए तक ही बेचेंगे ज्यादा मुनाफ़ा नहीं रखने का खाली कपड़े का और स्टीलाई का स्टीचिंग का और इलेक्रिक का मट्रेल का हमें मुनाफ़ा चाहिए ऐसे हिसाब से हमने मैंने शूती ने कई डिजाइन बनाए और उस डिजाइन को लेके हमने एक नया बिजनेस स्टार्ट किया तब दस मेट पहले मैंने एक वीडियो देखा उसमें देखा कि एक शूत की कंपनी होते हैं वो अबराट दो लोगों को बेचती है एक का मेल आता है कि मुझे इंडिया वापस आना है यहां तो कोई शूत नहीं पहिंता मैं शूत नहीं बेच सकता लेकिन दूसरे ने कहा कि बेच रहे हैं तो हम इतने कम दम में देंगे तो बहुत जादा सेल हो गा और thोड़ा समास्यवा भी हो जाएगी क्योंकि हमारा रेड भी कम है और मुझा ज्यादा अभीट हम लेने वाले नहीं है क्योंकि थोड़ा समास्यवा कर रहे है इसके लिए यह यह दो लेयर वाला माक्स बनाया है यह पूरा ज़र होता है यह पूरा कवर होता है और फिर हमारे दीमक में एटाइए आडिया आ गया कि अभी तो पूरे कमपनीज है, वो कमपनी अपना एड़टेज के इसा करें, तो यह ज़्यादा दिक्कत हो रहे थी कमपनीज को, कि हम हमारत एड़टेज चलना चाहिए, तो हमने ऐसा एड़टेज के लिए प्रोडक्शन किया है, यह देखो, यह ऐसा एक प्राइकल बैटरीज है, उन्होंने आड़टेज के लिए यह मास्क बनाया है, इसके उपर उनकी कमपनी का नाम लिखा है, अभी गावभाग सांगली में पिके दांडे कर, गंपच बैट में उनका शौप है, उनको 100 यह शौप के लिए कंप्लिट हो गई, इसलिए इन्होंने यह मास्क कस्टमर को देने के लि अभी गामी, यह देखो, यह भी पूरा कवर होता है पेस को, अभी कोरोना ने हमको क्या सिखाया, कोरोना ने हमको आत्मनिर्भर बनाने का सीख दी है, तो मुझे लगता है कि सभी महिलाओं ने खुद घर में कुछ ना कुछ बना कर, इंडिया में बेचना चाहिए, और आत हमारी को भारत से हद पर करना चाहिए, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, लता मैम, फोर इंटर्व्यू, और होप्स, आप सब घर में रहे, सुरक्षित रहे, और बाहर जाते वक्त, मास्क पहिना मत बूले, तो आपने देखा, नेलिमा वाजी जी इनका वीडियो और इस टोरी में मैंने उनसे कही सारे सवाल पूछे, उनकी जरनी की बार में पूछा, और इस जरनी में आपने देखा, कैसे उनहोंने मास्क बनाए और मास्क डोने तक किये हमारे कोरोना वॉरियर्स को जिन्होंने हमारे सांगली में कई साह लोगों को सर्थ किया है पुलिस वाले जो दिन रात हमारी रक्षा में हाबे लगे हुए हैं उसी के साथ इस कहानी में आपने ये भी देखा कि कई सारे ऐसे बाकी सारी अरते थी जो मिलके इनके साथ काम किये और ये बहुत ही एक अच्छा एक्जामपल है हम सब के लिए कि इस पैंडमिक के चलते हैं हम सब को साथ में होना चाहिए और ऐसे अलग-अलग काम करने चाहिए ऐसे अच्छे काम करने चाहिए जो दूसरों की मदद करें चलिए I hope you guys like it और जाते जाते मेरे इस वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें और comment भी करिए ताकि मुझे पता चले कि मुझे और कौन से changes लाने चाहिए इस वीडियो में तिल देन take care and stay safe